Hello friends, welcome back to GarnishWithRenu. आज मैं आपके साथ पालक मटर की बहुत ही इजी, टेस्टी और हेल्दी सब्जी की रेसिपी शेयर करूंगी। इसे आप रोटी, भाकरी या गर्मा-गर्म चावल के साथ सर्व कर सकते हैं। ये एक महाराष्ट्रीयनरेसिपी है और आपको ज़रूर पसंद आएगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं PalakPatalBhaji। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए एक बंच पालक। इसे मैंने पहले से ही धोकर महीन महीन काट लिया है। एक कप मटर। अब सबसे पहले हम इन्हें बॉईल करेंगे। एक डीप बर्तन में थोड़े पानी में इन्हें बॉईल करना है। पानी हमें बहुत ज़्यादा नहीं लेना, सिर्फ इतना जिसमें कि पालक और मटर डिप हो जाए। हल्का सॉफ्ट होने तक इन्हें बॉईल कर लेंगे। हाई हीट पर ढककर इन्हें बॉईल कर लेंगे। चलिए एक बार चेक कर लेते हैं। ये देखिए पालक मटर बॉईल हो रहे हैं, पानी में भी अच्छा उबाल आ गया है। गैस की आंच कम कर देते हैं। जब तक ये बॉईल हो रहे हैं तब तक बाकी की सामग्री देख लेते हैं। एक मिक्सिंग बाउल में आधा कप बेसन और आधा कप दही मिक्स करके अच्छे से फेंट लेंगे। थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका एक स्मूथ मिक्सचर तैयार कर लेंगे। अब इस तैयार दही बेसन के मिक्सचर को बॉइल्ड पालक में मिलाकर कंसिस्टेंटली मिक्स करेंगे। दही बेसन डालने के बाद इसे हमें लगातार चलाते हुए पकाना है, नहीं तो इसमें गुठलियां पड़ सकती हैं। अगर ये सब्जी आप ऑफ सीजन में बना रहे हैं तो मटर की जगह मूंगफली भी ले सकते हैं। साथ ही साथ इसमें सूखे नारियल के पतले टुकड़े भी डाले जाते हैं। ये देखिए सब्जी अब गाढ़ी होने लगी है। इसे हमें लगातार चलाते हुए ही पकाना है। सब्जी को इसी तरह धीमी आंच पर पकने देते हैं। थोड़ा सा पानी डालकर इसकी कंसिस्टेंसी एडजस्ट कर सकते हैं। वैसे तो ये सब्जी गाढ़ी ही खाई जाती है, पर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसे पतला या गाढ़ा कर सकते हैं। पानी डालकर अच्छे से मिला दें और कुछ देर इसे पकने दें। अब इसमें अकॉर्डिंग टू टेस्ट नमक मिलाएंगे। हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर भी मिला दें। अच्छे से मिक्स करते हुए कुछ देर सब्जी को और पकने देंगे।
सूखे मसाले मिलाने के बाद सब्जी को अच्छे से बॉईल होने दें। कुछ देर ढककर भी पकाएंगे। साथ ही साथ इसमें एक से दो चम्मच चीनी या गुड़ भी मिलाएंगे। ये पालक और दही की खटास को बैलेंस करते हैं और बहुत अच्छा टेस्ट देते हैं। ये देखिए सब्जी का कलर अब बहुत ही अच्छा आ गया है। चीनी भी हमने मिला दी है। सब्जी अब लगभग तैयार है। अब इसका तड़का बनाएंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो के नीचे लाइक कमेंट करें और मेरे चैनल को बेल बटन के क्लिक के साथ ज़रूर सब्सक्राइब करें, तभी आपको मेरे वीडियोस दिखेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, सब्जी अब बिल्कुल तैयार है। चलिए इसका तड़का बनाते हैं। एक सेपरेट पैन में टू टेबलस्पून ऑयल गरम करेंगे। वन टीस्पून राई, चार से पाँच लाल सूखी मिर्चें, आठ से दस बारीक कटी लहसुन की कलियां ऐड करेंगे। वन फोर टीस्पून हींग पाउडर भी मिला देंगे। आधा चम्मच हल्दी और लाल मिर्च पाउडर टेस्ट के अकॉर्डिंग मिलाकर खुशबू आने तक तड़के को अच्छे से पका लेंगे और इसे तैयार हो चुकी सब्जी में मिला देंगे। बहुत ही फ्लेवरफुल ये सब्जी होती है और इसमें बहुत सारा लहसुन डाला जाता है। तड़का बिल्कुल तैयार है। इसे सब्जी में मिलाकर तुरंत सब्जी का ढक्कन बंद कर देंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, यमी फ्लेवरफुल पातल भाजी बिल्कुल तैयार है। आप भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। I am sure आपको पसंद आएगी। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.